नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल, चैनल नंबर नौ और इस चैनल के अलावा आप हमसे जुड़े हुए हैं हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी, जो है N C E R T P M E Vidya class number नौ। आप सभी का स्वागत करती हूं मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव इंटरेक्शन में, जिसमें हम बात करेंगे हिंदी के नवी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए। और आज हमारा जो शीर्षक है वो है सवैये। अब सवैये क्या होता है और इसके कितने रूप होते हैं या फिर इसे क्या किसे कहा जाता है, आपको बताएंगे हमारे विशेषज्ञ जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो चलिए आप सभी का परिचय करवाते हैं उनसे। आप हैं डॉक्टर गिरीश कुमार त्रिवेदी तिवारी सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार रेणु जी और सभी दर्शकों को भी मेरा नमस्कार।
जी, और अपने सभी देखने वालों को हम बता दें कि गिरीश सर हमारे साथ हैं जो कि सहायक आचार्य हैं भाषा शिक्षा विभाग NCERT में। और अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न आ रहा हो बच्चों, सवैयों के बारे में ज़्यादा कुछ जानना चाहते हैं तो आप अपनी सभी बातें हम तक पहुंचा सकते हैं फ़ोन कॉल के माध्यम से। आप हमें कॉल करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप ईमेल के माध्यम से भी हमारे इस लाइव इंटरेक्शन का हिस्सा बन सकते हैं और अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class ninth at the rate C I T dot N I C dot I N. और यदि आप N C E R T P M E Vidya class number नौ पर हैं, हमारे इस यूट्यूब चैनल पर हैं, तो लाइव चैट बॉक्स में जाकर अपना कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं। और ये सबसे तेज़ माध्यम है हमसे जुड़ने का। हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बातों के साथ, अपने प्रश्नों के साथ आप हमसे हमारे इस लाइव इंटरेक्शन में जुड़ें और हमारे विशेषज्ञ से आप अपनी सभी बातों का हल पाएँ। तो हम सर के पास जाएंगे और सर, क्योंकि हम सवैयों की बात कर रहे हैं, हम आपसे जानना चाहेंगे कि सबसे पहले इस सत्र की शुरुआत में कि सवैये क्या होते हैं सर?
रेणु जी, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, क्योंकि जब तक शब्द नहीं समझ पाएंगे तो आगे उसके विषय में और कोई भी जानकारी हमें हमारे लिए जो है वो अनुपयोगी सिद्ध होगी।
जी। हम्म।
तो सवैये शब्द बहुवचन है ये। इस मूल शब्द है सवैया और ये संज्ञा शब्द होता है, इसका बहुवचन रूप है सवैये। सवैया शब्द एक छंद के लिए प्रयुक्त किया जाता है, यह एक छंद का नाम है। छंद यानी कि काव्य रचना के नियम।
हम्म।
जब हम किसी भी भाषा के व्याकरण को पढ़ते हैं तो हम मुख्य रूप से पांच स्तंभों की बात करते हैं।
हम्म।
वर्ण विचार, जहां हम वर्ण की बात करते हैं, हम अक्षर सीखते हैं, वर्णमाला सीखते हैं। शब्द विचार, जहां शब्दों की बात करते हैं, किस तरह से कौन से शब्द बने, उसका क्या अर्थ है, समय के साथ साथ उसके अर्थ में कैसे विस्तार हुआ आदि। फिर वाक्य विचार आते हैं, शब्द मिलके वाक्य कैसे बनाते हैं, परिस्थिति के साथ वाक्यों के अर्थ में कैसे परिवर्तन होता है।
मूल वाक्य क्या है, संयुक्त वाक्य क्या है, सकारात्मक तरह तरह के वाक्य विभिन्न प्रकारों की बात की जाती है। फिर चिन्ह विचार की बात करते हैं, जिसमें हम जो विराम चिन्हों का प्रयोग होता है, अल्प विराम, पूर्ण विराम, उद्धरण चिन्ह है जिसे हम लोग इन्वर्टेड कॉमा कहते हैं, आदि जो चिन्हों का प्रयोग होता है उसको सीखते हैं। और अंतिम छंद विचार होता है जहां हम काव्य रचना के नियम को सीखते हैं।
हम्म।
काव्य की रचना, हालांकि आजकल मुक्त काव्य की भी रचना के प्रावधान हैं, लोग मुक्त काव्य भी रच रच रहे हैं जहां कोई नियम कानून नहीं होता है, लेकिन प्राचीन काल से हम देखें तो काव्यों की रचना कुछ नियमों के तहत की जाती है। इसमें मुख्य रूप से दो नियमों का पालन किया जाता है, एक मात्राओं की गिनती के आधार पर और दूसरा वर्णों की गिनती के आधार पर। इन्हीं नियम कानून को छंद कहा जाता है। तो सवैया एक वर्णात्मक छंद है, यानी यहाँ पर हम वर्णों की गिनती करते हैं।
हम्म।
और ये चार चरण का छंद होता है।
हम्म।
प्रत्येक चरण में 22 से लेकर 26 तक वर्ण हो सकते हैं और इसके चारों चरण समतुकांत होते हैं।
ओके। जी। तो सर जैसे आपने कहा इसके चार चरण होते हैं और इन्हें समतुकांत कहा जाता है, तो समतुकांत से हमारे जितने भी छात्र हैं वो क्या आशय लें सर?
अब समतुकांत का मतलब ये हुआ कि चारों चरणों के तुकांत का मतलब होता है कि अंतिम शब्द जो है, अंतिम शब्द का अंतिम ध्वनि जो है वो मिलनी चाहिए दूसरे चरण के अंतिम शब्द के अंतिम ध्वनि से।
हम्म। हम्म।
तो समतुकांत का मतलब ये होता है कि चारों चरणों के अंतिम शब्द की अंतिम ध्वनि जो है वो एक समान होगी।
हो, ओके। सर ये तो बात हुई समतुकांत की। यहाँ पर हम आपसे ये जानना चाहेंगे, जैसे आपने कहा कि इसे सवैया कहा जाता है, ये एक छंद है, तो सर इसे सवैया क्यों कहा जाता है सर?
ये भी एक बहुत ही रोचक कथा है इसके पीछे, और कथा न कह के हम उसको मान्यता कह लें कि दो रोचक मान्यताएं इस संदर्भ में प्रचलित हैं।
जी।
पहली मान्यता यह है कि इसकी प्रभविष्णुता, प्रभविष्णुता शब्द थोड़ा विशुद्ध हिंदी का हो जा रहा है, इसको हम कह सकते हैं प्रभाव करने की क्षमता या मारक क्षमता, यानी ये कितने गहराई से अपनी छाप लोगों के दिल पर छोड़ता है।
हम्म।
तो इसकी मारक क्षमता या प्रभाव करने की क्षमता अन्य छंदों की तुलना में सवा गुना अधिक मानी गई है, यानी ये अन्य छंदों की तुलना में ज्यादा प्रभावकारी है।
हम्म।
पहली मान्यता यह है, सवा गुना अधिक होने के कारण इसे सवैया कहा गया।
हम्म।
दूसरी मान्यता यह कि इसके चरणों की लंबाई, जो मैंने बताया कि चार चरण होते हैं, तो इसकी चरणों की लंबाई अन्य छंदों की तुलना में सवा गुना अधिक होती है। जैसे दोहा छंद है, दोहा छंद में भी चार चरण होते हैं, लेकिन उसमें वर्णों की संख्या जो है वो कम होती है अपेक्षाकृत सवैया छंद के।
हम्म।
तो सवैया छंद में वर्णों की संख्या अधिक होने के कारण इसके प्रत्येक चरण की लंबाई अधिक हो जाती है और इसलिए इसे सवैया छंद का नाम दिया गया है।
हम्म।
तो ये दो मान्यताएं इस संदर्भ में प्रचलित हैं।
जी। तो सर ये तो बात हुई सवैया नाम इसका क्यों पड़ा। अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि आज के इस सेशन में हम किन के सवैये और की हम बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं सर?
कि आज का ये जो सत्र है हमारा वो नवी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए है और नवी कक्षा के हिंदी के पाठ्यपुस्तक क्षितिज में रसखान के सवैयों का समावेशन किया गया है।
हम्म।
रसखान कृष्ण भक्ति परंपरा के एक सुप्रसिद्ध कवि हुए हैं। इनका मूल नाम जो है वो सैयद इब्राहिम था।
ओके।
सैयद इब्राहिम साहब एक बार मूलतः ये आगरा के थे और ये घूमते घामते एक बार कृष्ण कथा चल रही थी, भागवत कथा चल रही थी, वहां पहुंच गए और वहां उस कथा ने इन पर इतना प्रभाव डाला कि इन्होंने सब कुछ छोड़कर कृष्ण भक्ति की परंपरा में अपने आप को रमाने के लिए तय कर लिया। और ये स्वामी विट्ठलनाथ एक दूसरे संत हुए थे उस समय के, उनसे इन्होंने कृष्ण भक्ति की दीक्षा ली और ये कृष्ण भक्त हो गए। इन्होंने रसखान के नाम से आगे अपनी रचनाएं की। तो अब इनके चार रचनाएं जो है, चार सवैया जो है इस पाठ्यपुस्तक में शामिल किया गया है। पहला सवैया है, मानुष हो तो वही रस खान, बसौ ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन। जो पशु हो तो कहा बस मेरो, चरौ नित नंद की धेनु मंझारन। पाहन हो तो वही गिरी की जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारन। जो खग हो तो बसेर करो मिली कालिंदी कुल कदम्ब की डारन। अब इस सवैया में हम इसके शब्दों के अर्थ की ओर अभी चलेंगे, लेकिन मूल रूप से इस सवैया में उन्होंने कृष्ण अपने आराध्य जो है, उनके इष्ट जो है भगवान श्री कृष्ण और उनके निवास स्थान ब्रजभूमि के प्रति जो उनका अगाध लगाव है, जो उनका प्रेम है, इसका उन्होंने प्रदर्शन किया है।
कैसे किया है, इसको समझने के लिए हम इस सवैया के शब्दों के अर्थ को पहले जानते हैं। मानुष यानी कि मनुष्य, बसो बसना निवास करना या रहना, पशु अर्थात पशु, धेनु माने गाय, मंझारन ये ब्रजभाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है बीच में या साथ में, पाहन यानी कि पत्थर, गिरी माने पर्वत, छत्र छाता, पुरंदर भगवान इंद्र को कहा जाता है, कालिंदी यमुना नदी का नाम है, कूल नदी के किनारा या नदी के तट को कहते हैं, और कदम्ब एक वृक्ष का नाम है, एक फल का वृक्ष होता है। इस वृक्ष के अन्य भी कई सारे नाम हैं। इसे बर्ग के फूल का पेड़ भी कहा जाता है, इसको कदम भी कहा जाता है, इसको व्हाइट जाबोन भी कहा जाता है, लारन, लीचहार्ट, पाइन, चाइनीज आटोसेफलस, जंगली सिनकोना, ये सब इसके कई नाम हैं।
हम्म।
इसका एक नाम और भी है मई वृक्ष, क्योंकि इस पेड़ में फल जो है वो मई में ही आता है, इसलिए इसे मई वृक्ष भी कहा जाता है।
हम्म।
और ये फल बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसका धार्मिक मूल्य तो है ही, इसका औषधीय मूल्य भी होता है।
हम्म।
इस पेड़ के फल, फूल, छाल सबका हम औषधि के रूप में प्रयोग करते हैं, तो इसलिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वृक्ष है।
जी। हम्म।
अब आते हैं सवैया की ओर, और सवैया का पहली जो पहला चरण जो है कि मानुष हो तो बसौ रस खान, बसो मानुष हो तो वही रस खानी, बसौ ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन। ये कहते हैं कि यदि मुझे अगला जन्म मिलता है
हम्म।
और मैं मनुष्य योनि में जन्म लेता हूं, तो ऐसे मुझे सौभाग्य मिले कि मैं ब्रज में गोकुल गांव के ग्वालों के साथ निवास कर सकूं। दूसरी पंक्ति कहती है कि जो पशु हो तो कहा बस मेरो, यदि मैं पशु हूं
हम्म।
तो फिर मैं ये चाहूंगा, अगर मुझे पशु योनि में जन्म मिलता है तो मैं ये चाहूंगा कि मैं नंद बाबा की जो गायें हैं उनके साथ उस ब्रजभूमि में विचरण कर सकूं। पाहन हो तो वही गिरी की जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारण। पाहन यानी पत्थर, अगर मैं पत्थर के रूप में अगला जन्म पाता हूं तो मैं कैसा पत्थर बनूं?
हम्म।
मैं पत्थर बनी उस पर्वत का जिसको भगवान ने छत्र के रूप में धारण किया है, अर्थात मैं उस गोवर्धन पत्थर का पर्वत बनूं जिसे इंद्र के प्रकोप से ब्रज को बचाने के लिए भगवान ने अपनी तर्जनी उंगली पर धारण किया था।
उठा जी।
और यदि मैं पक्षी के रूप में जन्म लेता हूं तो फिर मैं ये चाहूंगा, ऐसा मुझे सौभाग्य मिले कि मैं यमुना नदी के तट पर कदम्ब के वृक्ष पर मिलकर अन्य पक्षियों के साथ मिलकर वहां निवास करूं। तो ये इसका शब्दार्थ है, लेकिन इसके मूल में अपने इष्ट के निकट रहने की, अपने आराध्य के निकट रहने की जो उनकी अभिलाषा है वो अभिव्यक्त होती है। क्योंकि ये सारे चीज, ब्रज का गोकुल गांव और नंद बाबा की गायें, गोवर्धन पर्वत का पत्थर, कालिंदी यानी यमुना नदी और कदम के वृक्ष, ये सब उन्हें इसीलिए प्रिय है, ये वहाँ वही रहना चाहते हैं क्योंकि कभी वहाँ उनके इष्ट भगवान श्री कृष्ण रहा करते थे।
हम्म। रहते थे। जी।
तो इस प्रकार से उन्होंने अपने इष्ट और उनके निवास स्थान के पास उनके समीप रहने की, उनके सामीप्य की इच्छा जाहिर की है। तो ये पहले सवैया का भावार्थ हो जाता है।
हम्म।
अब दूसरे सवैया की अगर हम बात करें तो दूसरा सवैया भी कुछ इसी प्रकार से हमें उनकी सामीप्य की, अपने आराध्य के साथ उनके सामीप्य की भाव को अभिव्यक्त करता है।
हम्म। हम्म।
इसमें वो वहां पर तो उन्होंने कहा कि मैं जन्म लूं, किस रूप में लूं, तो कैसे रहूं, कहाँ रहूं। और दूसरे सवैया में उन्होंने मुख्य रूप से ये बात कही कि अगर मुझे मेरे इष्ट का सामीप्य मिलता है तो मैं सारी चीजों को छोड़ दूंगा।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म।
तो वो कहते हैं कि या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहुपुर को तज डारो। लकुटी का मतलब यहां लाठी से है। लाठी या छड़ी, जब जंगल में चरवाहे जो है वो गायों को चराने के लिए लेकर जाते हैं तो अपने साथ एक लाठी या छड़ी रखते हैं, जिससे वो गायों की सुरक्षा, पशुओं की सुरक्षा, अपनी सुरक्षा आदि करने का काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
कामरिया यानी कि कंबल, अरु और, ये ब्रज भाषा के शब्द हैं। तो या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहुपुर, तिहु मतलब तीनों, पुर यानी लोक, जो तीनों लोक हैं हमारे, उसकी बात करें।
हम्म।
तज माने छोड़ना।
हम्म।
तो ब्रज के जो ग्वाले हैं, जो गोकुल के ग्वाले हैं, उनकी लाठी और उनके कंबल, यानी उन ग्वालों के जैसा जीवन बिताने के लिए कवि जो है यानी रसखान जी जो है वो तीनों लोक के साम्राज्य को छोड़ने के लिए तैयार हैं।
हम्म।
उन्हें ये तीनों लोक का साम्राज्य जो है इसकी तुलना में कमतर लगता है। आठों सिद्धि नवो निधि के सुख नंद को गाय चराई विसारो। आठों सिद्धि नवो निधि की जब बात करते हैं तो ये भारतीय परंपरा में इसका बहुत महत्व माना जाता है।
हम्म। आठ सिद्धिकी सर?
आठ सिद्धि और नौ निधि की भारतीय परंपरा में बहुत महत्व है। गोस्वामी जी ने हनुमान चालीसा में लिखा है कि अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता असबर दिन्ह जानकी माता।
हम्म। हम्म।
वो कहते हैं कि जानकी माता ने हनुमान जी को कैसा वरदान दिया? आठों सिद्धियों का और नौ निधियों का वरदान दिया और साथ में ऐसा भी वरदान दिया कि जो भी व्यक्ति उनकी आराधना करता हो उनको वो आठों सिद्धियां और नौ निधि दे सके।
हम्म। हम्म। जी सर, यहाँ पे फिर हम आपसे जानना चाहेंगे कि अष्ट सिद्धियाँ क्या हैं, ये हमारे सभी छात्रों तक सर बात पहुँचाएं सर।
हाँ, अष्ट सिद्धि की जब बात करें, ऐसे तो कई सिद्धियां हैं, तो अष्ट सिद्धि से पहले हम सिद्धि शब्द को समझ लेते हैं कि सिद्धि शब्द क्या होता है।
हम्म।
सिद्धि शब्द का आशय जो है उस पारलौकिक या आत्मिक शक्ति से होता है। पारलौकिक यानी जो इस संसार के लोगों के लिए संभव नहीं है, तो इस पारलौकिक या आत्मिक शक्ति से होता है जो कठिन साधना या तपस्या के बल पर लोग अर्जित करते हैं।
नहीं है। हम्म। हम्म।
तो कई तरह की सिद्धियां मानी गई हैं जिसमें आठ को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। उस आठ में अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्य, प्रकाम्य, ये सारे सिद्धियों की बात की गई है।
हम्म।
मैं अपने विद्यार्थियों को दिखा देता हूं।
हम्म।
सबसे पहले अणिमा की बात करते हैं। तो अणिमा यानी अपने शरीर को एक अणु के आकार के समान छोटा कर देने की शक्ति, यानी सूक्ष्म बन जाना।
शक्ति, ओके।
जैसे बजरंग बली जब लंका में प्रवेश करने आते तो अपने आकार को बिल्कुल सूक्ष्म कर देते हैं दरवाजे पर, जहां लंकिनी राक्षसी जो है, जो पहरेदार है, द्वारपाल है लंका की नगरी की, वो उनको रोकती है और वो एकदम सूक्ष्म शरीर धारण करके नगर में प्रवेश कर जाते हैं।
हम्म। छोटा कर दे जी। हम्म। हम्म। प्रवेश करते हैं। हम्म।
महिमा, शरीर का आकार अत्यंत बड़ा करने की क्षमता, जितना छोटा कर सकते हैं उससे कई गुना ज्यादा बड़ा करने की शक्ति जो है इस सिद्धि के माध्यम से हमें प्राप्त होती है।
हम्म। हम्म। बड़ा। हम्म।
गरिमा, शरीर को अत्यंत भारी बना देने की क्षमता, शरीर का आकार तो वही रहेगा लेकिन शरीर का भार इतना अधिक बढ़ जाएगा कि वो असाधारण प्रतीत होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लघिमा, शरीर को भार रहित कर देने की क्षमता।
ओके।
ये अणिमा महिमा एक दूसरे की विपरीत सिद्धियां हैं, गरिमा और लघिमा ये एक दूसरे की विपरीत सिद्धियां हैं।
हम्म। हाँ जी। जी।
इसके आगे हम प्राप्ति की बात करते हैं।
हम्म।
प्राप्ति का मतलब होता है बिना रोके टोके किसी भी स्थान पर आने जाने की क्षमता।
क्षमता। हम्म।
प्राकाम्य, प्राकाम्य यानी अपनी प्रत्येक इच्छा को पूर्ण करने की क्षमता। जो व्यक्ति इस सिद्धि को, प्राकाम्य सिद्धि को जो व्यक्ति प्राप्त किए होता है वो किसी भी व्यक्ति के मन की बात को जान जाता है और वो उसे अपने मन के मुताबिक अपना कार्य जो है, अपना इष्ट जो है उससे सिद्ध करा लेता है।
हम्म। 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 हम्म।
ईशित्व, प्रत्येक वस्तु और प्राणी पर पूर्ण अधिकार करने की क्षमता, इसे हम देवत्व भी कहते हैं।
हम्म।
ईश से ईशित्व बना है क्योंकि प्रत्येक वस्तु और प्राणी पर पूर्ण अधिकार करने की जो क्षमता है वो सिर्फ देवताओं के पास ही है।
हम्म।
तो ऐसी सिद्धि जो है, इसीलिए इसे देवत्व या ईशित्व कहा गया है।
हम्म।
वशित्व प्रत्येक प्राणी को वश में करने की क्षमता। ये हमारी आठ सिद्धियां हैं जिसके विषय में हमारे धर्मशास्त्रों में चर्चा की गई है।
हम्म। हम्म। जी।
तो
हम्म। तो ये तो हाँ जी।
आगे मैं वापस उस सवैया पर आता हूं।
हम्म। तो हम बात कर रहे थे अभी अष्ट सिद्धियों की और सर आप दूसरा सवैया बता रहे थे, तो हम उसको डिटेल में सर उसके जाना चाहेंगे।
अट
जी।
तो अब वो कहते हैं कि अष्ट सिद्धि नौ निधि के सुख, यानी जो इन आठों सिद्धियों और नौ निधियों को प्राप्त करने का आनंद है। अभी हम आगे नौ निधि पर भी चर्चा करेंगे कि ये नौ निधियां कौन-कौन सी हैं। इन निधियों को जो प्राप्त करने का सुख है, ये जो आनंद है, ये आनंद भी उन्हें कम लगता है किस सुख से की तुलना में, तो जो सुख उन्हें नंद बाबा के गायों को चराकर उनके साथ जंगल में विचरण करके जो अनुभूति मिलेगी उसे की तुलना में ये आठों सिद्धि और नौ निधि के सुख भी उन्हें कम लगते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
रसखान कबो इन आखन सौ ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो।
हम्म।
अब उनकी इच्छा क्या है? वो चाहते हैं कि कब मुझे ऐसा अवसर मिलेगा कि मैं अपने आंखों से, यानी मैं ब्रज भूमि का जो है वो प्रत्यक्ष दर्शन कर पाऊं, वहां के वन, तालाब, धरती, जंगल जो भी कुछ है उसका मैं अपनी आंखों से प्रत्यक्ष दर्शन कर आनंद की अनुभूति कर पाऊं।
हम्म। हम्म।
और अंतिम चरण में वो कहते हैं कि कोटिक एकल धौत के धाम करील के कुंजन ऊपर वारो। कोटिक कोटि शब्द से बना है जिसका अर्थ होता है करोड़।
हम्म।
कलधौत यानी सोने चांदी के महल। कलधौत का अर्थ सोना चांदी या सुनहला, इन सबसे लिया जाता है, ब्रजभाषा का ये शब्द है।
हम्म।
तो इसका अर्थ यहां पर लिया गया है सोने चांदी के बने महलों से।
हम्म। हम्म।
तो कोटिक अकलधौत के धाम, यानी अगर मेरे पास करोड़ों सोने चांदी के बने हुए महल हों तो भी मैं उसको करील के कुंजन, करील एक कांटेदार झाड़ी होती है, ये बेसिकली मरुभूमि में होती है जहां बहुत उष्ण उष्णता होती है, गर्म प्रदेश में होती है।
हम्म। हम्म।
ये बिल्कुल कांटेदार झाड़ी होती है, इसमें फल और फूल तो लगते हैं लेकिन दो ही महीनों में साल के फल और फूल लगते हैं इसमें।
हम्म। ओके।
हालांकि इसके भी बहुत ही हम कह सकते हैं कि औषधीय मूल्य है, इस ये मधुमेह के रोग में काफ़ी फायदेमंद सिद्ध होता है।
हम्म।
और इसके और भी नाम है, इसको राजस्थान में केर भी कहा जाता है।
तो ये है कांटेदार, ठीक है।
हम्म।
तो अगर इसकी सुंदरता की बात करें हम करील के कुंजन के, तो बिल्कुल कांटेदार है, इसमें कोई सौंदर्य बोध नहीं है।
जी।
कुंज का मतलब होता है झाड़ियों और लताओं से आच्छादित स्थान।
हम्म।
जैसे हम कभी-कभी फूलों से सजावट करके मंडप बनाने की कोशिश करते हैं, तो उसी तरीके से स्वाभाविक रूप से झाड़ियों से या लताओं से कोई आच्छादित स्थान बन जाता है तो उसको कुंज कहा जाता है।
हम्म। हम्म।
तो ये कहते हैं कि अगर मुझे ब्रजभूमि में करील के कुंजन यानी कांटेदार झाड़ियां भी मिल जाए तो भी मैं ये सोने चांदी के महल जो है वो सब कुछ छोड़ दूंगा, सब कुछ न्यौछावर कर दूंगा उस पर।
हम्म। हम्म। उन पे निछावर जी। हम्म।
अर्थात मूल बात यह है, भाव ये है कि इस संसार में रसखान जी के लिए भगवान श्री कृष्ण उनके इष्ट और ये कह ले कि उनके इष्ट के निवास स्थान ब्रजभूमि जो है उससे अधिक प्रिय उन्हें कोई कुछ भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
और वो सारी चीजों को इस धरती पर जो कुछ भी है उन सबको त्याग कर वे उसका सामीप्य चाहते हैं।
जी।
तो भक्ति की ये पराकाष्ठा होती है कि भक्त जो है हमेशा भगवान के अपने सामीप्य रहने के प्रयास करता है।
जी। जी। तो सर ये तो बात हुई, हमने रसखान के दो सवैयों को विस्तार से जाना। सर अभी भी तो हमारे पास तकरीबन दो मिनट का समय और शेष है, क्या कुछ और है जो आप हमारे सभी दर्शकों तक बात साझा करना चाहेंगे?
आ, जब हम लोगों ने अष्ट सिद्धि की बात की थी तो मैं सोचता हूं कि हम अष्ट सिद्धि के बाद लगे हाथ नौ निधि पर भी बात कर लेते, ताकि हमारे विद्यार्थी जो हमें लगता है कि इस इन चीजों से थोड़ा दूर हो गए हैं तो कम से कम वो नौ निधि के नाम तो जान ही जाएं कि नौ निधियां कौन-कौन सी होती हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं ये विद्यार्थियों को नौ निधि के नाम जो है उन्हें दिखा रहा हूं और थोड़ा संक्षेप में इनका वर्णन भी करते चल रहा हूं।
हम्म।
निधि का शाब्दिक अर्थ होता है खजाना।
हम्म।
मूल रूप से कुबेर के खजाने को निधि कहा गया है, ये उनके खजाने का नाम है। भगवान कुबेर का जो खजाना है, धनपति तो हमारे लिए वही है, तो जो उनका खजाना है उसका नाम निधि रखा गया है।
हम्म। जी। हम्म।
और ये नौ प्रकार की निधियां होती है। पहली निधि है पद्य निधि।
हम्म।
पद्य निधि जो है उसको माना जाता है कि ये सात्विक निधि होती है। जो व्यक्ति इस निधि का मालिक होता है वो सतोगुण प्रधान होता है और उसको कई पीढ़ियों तक धन धान्य की कमी नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
वो बहुत उदार होता है और उदारता के साथ दान का कार्य भी करता है।
हम्म। करता है।
महापद्य निधि भी सतोगुण वाले व्यक्ति के पास ही होती है। ये भी धन धान्य से संपन्न होते हैं, हीरे जवाहरात रत्न आदि से संपन्न होते हैं।
हम्म। हम्म।
स्वभाव से ये उदार होते हैं, दान देने में ये भी कमी नहीं करते हैं।
हम्म, हम्म।
लेकिन पद्य निधि और महापद्य निधि में अंतर ये हो जाता है कि जहां पद्य निधि कई पीढ़ियों तक
चलती है, हाँ।
चलती रहती है, महापद्य निधि जो है वो सात पीढ़ियों के बाद इसका प्रभाव जो है वो खत्म हो जाता है।
खत ओके। हम्म।
फिर हम नील निधि की बात करते हैं।
हम्म।
नील निधि जो है वो रजोगुण प्रधान निधि होती है।
हम्म।
इसमें जो व्यक्ति इस निधि का मालिक होता है उसमें राजसी गुण ज्यादा देखने को मिलते हैं, वो भोग विलास में ज्यादा लग रहता है।
हम्म। तो बहुत ही संक्षेप में जानना चाहेंगे सर।
तो ये नील निधि का प्रभाव जो है वो तीन पीढ़ियों तक चलता है।
चलता है जी।
फिर नील निधि के बाद मुकुंद निधि की बात आती है।
हम्म।
ये सतोगुण और रजोगुण मिश्रित जिस व्यक्ति का स्वभाव होता है उसके पास ऐसी निधि होती है।
हम्म। हम्म।
फिर नंद निधि आती है। नंद निधि जो है वो तामसिक गुण के वालों के पास होती है और ये व्यक्ति जो है वो एक पीढ़ी तक, मतलब ये अपने धन को संभाल ले, यही बहुत बड़ी बात हो जाती है।
हम्म। हम्म।
वो हो सकता है कि उस पीढ़ी में ही खत्म हो जाए।
ओके। हाँ।
मकर निधि जो है इसमें रजोगुण और तमोगुण का जो मिश्रण होता है जिस व्यक्ति के पास, उनके पास ये निधि होती है। कच्छप निधि भी ऐसे ही लोगों के पास होती है। शंख निधि और खर्व निधि, जिन व्यक्तियों में सत, रज और तम तीनों गुण का मिश्रण होता है उन व्यक्तियों के पास ये निधि होती है। और खर्व निधि, शंख निधि तो एक पीढ़ी तक चल जाती है। खर्व निधि का जो स्वामी होता है वो सिर्फ अपने विषय में सोचता है, वो अपनी आवश्यकताओं को पूरा करता है।
हम्म। हम्म।
वो धन तो बहुत कमाता है लेकिन उसके परिवार वाले उसका सुख नहीं उठा पाते हैं।
जी।
तो इस प्रकार से ये नौ निधियां हैं।
जी। तो ये तो बात हुई नवनिधि की, आपको सवैयों के बारे में ज्ञान दिया गया, क्या होता है और उसको सवैया क्यों कहा जाता है, और दो सवैयों के बारे में आपको बताया सर ने, गिरीश सर ने रसखान के। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये पूरा सत्र बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। और अभी हम इस सत्र को यहीं पर समाप्त करना चाहेंगे। गिरीश सर, हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं
धन्यवाद रेणु जी, और सभी दर्शकों को भी धन्यवाद।
हम्म, कि आप स्टूडियो आए और आपने इतने अच्छे तरीक़ों से इन सवैयों को हमारे सभी दर्शकों तक और हमारे विद्यार्थियों तक पहुंचाया। बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ पर हम आप सभी से कहेंगे कि एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं हम। ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव इंटरेक्शन के साथ हाजिर होंगे जो कि साइंस के नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए है। और आज का हमारा टॉपिक है स्ट्रक्चर ऑफ एटम। हम आपसे ये बात भी कहना चाहेंगे कि लोकतंत्र का महापर्व चुनाव अपने आखिरी चरण में है। आप अपने कीमती मतदान का उपयोग ज़रूर करें, वोट ज़रूर दें। और अभी फ़िलहाल मुझे रेणु भट्ट को दें अनुमति। नमस्कार।